तो यह वाली वीडियो शुरू करने के पहले मैं दो चीज़े ग्लेर कर देता हूं यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ डीजल ओनर्स के लिए है पेट्रोल ओनर्स इसको देख सकते हैं लेकिन रिलेट नहीं कर सकते हैं बिक्स डीजल और पेट्रोल का अलग-अलग कंसक्शन होता है इंजिन का और सेकेंड दिंग यह पूरी की पूरी वीडियो एक्स्प्रिमेंटल है मुझे इसके वारे में टोटल नौलेज नहीं है लेकिन मैं ट्राइब कर रहा हूं कि मैं इस एक्स्प्रिमेंट के साथ थोड़ा पीकप बढ़ा पाहूं या गाड़ी की एफिजन्द से भी मुझे ब्लैक स्मोक का एक इशू था मैं जब थर्ड से सेकेंड में शिफ्ट करता था तो उस टाइम पर एक ब्लैक स्मोक का बादल बन जाता था जो मुझे जरह भी पसंद नहीं है कि गाड़ी से ब्लैक स्मोक जादा आती है तो देखने में अच्छा नहीं लगता तो जब मैंने यह प्रॉब्लम है टेक्निशन को बताया तब उन्होंने पहले इंटर कूलर चेक करवाया इंटर कूलर मेरा क्लीन था उसके बाद जाके उन्होंने बोला कि इजियर इसका ओपन करके एक बार चेक कर लो माइट भी वह चोकप हो सकता है इसके लिए हमने इसक कहीं से शयद मेरे इजीर वॉल है तो फर्स टाइम मे는 जो खोलने के कोशिश की बट यह बहुत ज्यादा कॉम्पलिकेट जगब है है में ठोड़ा घाही में ता मुझे क्याना था तो मैंने इसको खोलने मना कर दिया हमने ट्राइग किया था लेकिन इसकी पीछे के इसको बोला था कि नहीं पैक कर दे क्योंकि गाड़ी मुझे चाहिए और एक एक बड़ा लंबा रन था तो इसकी वज़े से मैंने इसको पैक कर दिया पूरा का पूरा नीचे का हाउसींग निकल गया था तो यह खोलने में तो अगर जर सेखो कि अब गाड़ियों में ज़ीтиров आभावे होता है और एशे आर यहीं कहीं आजपास होता है तीक है अगर मैं आपको उंड़ याई 20 स्पोर्ट्स का दिखाऊं तो इसका टर्बो पीचे है और EGR कहीं आसपास ही अंदर है ठीक है मैं वेंटो का भी खोलता हूं जब EGR की लाइट आती है चेकलाइट आती है तो मैं जब खोलता हूं तो वेंटो का भी EGR आगे साइड में है तर्बो थोड पूरा पूरी तरीगी से चोकप था आज वाल सी चोकप थी सेंटर का सी फोर्शन खुला था तो मैंने परस्नली बैट के इसको खोल के चेक किया पहले स्कूरूडाइवर से जितना भी आजू वाजू का कारबन था लिटरली पूरा भर गया था तो मैंने पहले उसको क्लीन किया स्कूरूडावर से पहले निकाला फिर बाद में थ्रॉटल बोड लिया पाइप की एक बाजू जहां से फ्यूल अंदर आता है वह लाइन क्लेर होती है लेकिन एक लाइन तो पूरी तरीके से कार्बन से बरावा रहता है तो मैंने एक लाइन तो प्यूरली क्लेर था लेकिन दूसरी लाइन पूरी तरीके से चोकपती तो मैंने उसको क्लीन किया बाद में मैंने इसको डीजल से दोया डीजल से दोने के बाद उसकी हालत कुछ बेटर हुई फिर भी मैंने एक रिटन अटेम किया रिटन अटेम करने के बाद वह जो इजी आर था वो पूरी त हालत पहले कुछ ऐसी थी इसका सिंपली मैंने थ्रॉटल बोडी स्प्रे से साफ किया ज्यादा इसके साथ क्योंकि इलक्ट्रोनिक कंपोनेंट है फेल हो गया तो बहुत लंबा चोड़ा फटका लग सकता है तो इसके साथ मैंने ज्यादा चैडगानी नहीं कि मैंने इसको कार्बोरेटर स्प्रेस सीधा साफ कर दिया और इलेक्ट्रोनिक थ्रॉटल बोडी है तो इसमें और कुछ नहीं होता यह बटरफ्लाय होता है ओपन क्लोज होता है फ्यूल अंदर सप्लाय करने है काम ही होता है इतना रेशो जाए जैसे आप त्रॉटल दबाते जाओगे उतना यह बटरफ्लाय जाता ओपन होगा यह दो बाते करने के बाद हमने और एक चीज को ली थी तो जब मेरा क्लच कुला था मेरे फ्लाइवील के काम के लिए तो हमने यह पोर्शन निकाला था यह अल्रेडी ब्लयक्समुक से बहुत ज़्यादा परेशान था तो हमने यह वाला कंपवनटं निकाला वाद मैंने स्कसा चोकपत फिर जाली होती यह सेक्षन में एक यह नेट रहा हनि नेट जाली होती इस बेसिकली यह कार्पन करने काम करता है तो यहां से लेके अगर आप नीचे तक देखो यहां तक यह पाइप हमने खोली हुई थी जब हमने इसको को ला था हमारा कोई ऐसे प्लान नहीं था इसको खूलने का बस यह खुलावा था तो हमने एक बार चेक कर लिया मुझे भी नहीं मालन था कि इस से black smoke इतनी इंप्रूव होगी तो मैंने जब इसको फोला था इसको clean करने का और नहीं दो लिए तो इसको clean करने के लिए कोई liquid आता है क्या ऐता है मुझे इसको प्रेशर वाश किया तो जाली थोड़ी थोड़ी मुझे ट्रांसपरेंट दिखने लगी मतलब पाइप की एक साइड से देखो के दूसरी तरफ तो आपको लाइट दिखाई देगी उसमें से वहां से आती भी रोशनी आपको दिखाई देगी तो मैंने वापीस एक बा कि यह प्लान में नहीं था तो वह कितना खराब था या कितना चोकब था यह मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा बस इसका पाइनल रिजर्ट में आपको दिखा सकता हो एक्सास पाइप जहां पर से निकला था ना वहां पर ना बहुत सारा कार्बन जमाता मैंने सुझा इसक ब्लैक स्मोग के प्रफॉर्मांस होलो गई मेरा टॉप एंड का पर्फॉर्मांस बहुत ज्यादा इंप्रूव हुआ है और लोवर गेर में जभी भी आप गाड़ी ट्राफिक में उठानी की कोशिश करते हो गाड़ी बहुत इजीली ओपन हो जाती है और एक बाद बहुत टाइम के बाद मैंने मेरे क्लस्टर मेटर पर चीज का आव्रेज देगा होगा है वह भी रिटरन ट्रिप में ऐजने के पहले सब्सवाब 205 में जरूरे टो क्लमेटर करने के बाद ली यह काल सेब्सक्रेश था ये वीडियो 하 ا Việt आपको कैसी लगे मुझे कमेंट सेक्शेन में मताइए अगर वीडियो अच्छी लगे दे चानल को सब्स्राइब जरूरू पर्णों